हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ऑल ओवर थ्री सिक्सटी में। आज बात करते हैं I D F C first bank का सेविंग अकाउंट ओपन कैसे करें, वो भी ऑनलाइन। तो सबसे पहले आपको I D F C first bank की ऑफिशियल साइट पर आ जाना है। जैसे ही आप साइट पर आएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा और दिखाई देगा लिखा हो ओपन सेविंग अकाउंट। आपको ओपन सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज ओपन होगा दोस्तों। नेक्स्ट पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर कुछ अपनी बेसिक डिटेल्स फिल करनी है। और ये I D F C first bank के दो प्रकार के सेविंग अकाउंट होते हैं। एक पहला जो सेविंग अकाउंट है वो दोस्तों दस हज़ार से शुरू होता है एवरेज मंथली बैलेंस, और दूसरा जो है एवरेज मंथली बैलेंस पच्चीस हज़ार है। इसमें बेनिफिट क्या है दस हज़ार वाले में, इसमें पर्सनल एक्सीडेंट कवर जो आपको मिलेगा वो दो लाख कवरेज तक मिलेगा, लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी डेढ़ लाख तक, डेली कैश विड्रॉल जो लिमिट है वो एक लाख है ए टी एम से, और डेली परचेज लिमिट डेढ़ lakh, no hidden charges, fees I M S free cheque book है इसमें। और जो पच्चीस हज़ार एवरेज मंथली बैलेंस है उसमें पर्सनल एक्सीडेंट जो है वो थर्टी फाइव लाख का है, लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी सिक्स लाख की है, डेली कैश विड्रॉल दो लाख तक का है और डेली परचेज लिमिट छः लाख तक की है। और इसमें नो हिडन चार्जेस कुछ नहीं है और फ्री चेक बुक है। और परचेज प्रोटेक्शन एक लाख रुपए तक है, एयर एक्सीडेंट कवर एक करोड़ का है, एयरपोर्ट का भी है वन इन ए क्वार्टर। तो दोस्तों इनमें दोनों में ये फ़र्क है, दो अकाउंट हैं इसमें, एक दस हज़ार और एक पच्चीस हज़ार। तो दोस्तों जब जैसे ही आप इस पेज पर आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर जो अकाउंट के साथ आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड है वो, और ईमेल आईडी और एक अपना पैन नंबर और बारह डिजिट जो अकाउंट आधार कार्ड का नंबर है वो डालना है आपको, और गेट ओ टी पी करना है। ओ टी पी जब आ जाएगा आपको वो डालकर सबमिट कर देना, वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद आपको ये यहाँ पर सैलरीड, सैलरी पर्सन, ये अपनी सारी जो बेसिक डिटेल्स हैं वो डालनी है। डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको वीडियो के वाई सी के थ्रू आपकी जो अकाउंट की प्रोसेस है वो पूरी हो जाएगी और आप इस प्रकार से अपना I D F C first bank में अपना अकाउंट खोल सकते हैं दोस्तों। तो प्लीज़ अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में बताएं, और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।